आप सभी लोगों का हमारी Shama's gardening में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात कर लेंगे स्ट्रॉबेरी का। स्ट्रॉबेरी के प्लांट हम कैसे लगाते हैं, हमें कैसी कैसी मिट्टी चाहिए और इसके बारे में कुछ जानकारी जी बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। देखिए, स्ट्रॉबेरी हम लोग लगाने का समय सबसे बेहतरीन वैसे समय होता है जहाँ हल्की हल्की सर्दियाँ होती हैं या जहाँ हमेशा सर्दी रहती है, तो आप किसी भी महीने में आप लगा सकते हैं। और मैं लगाने का तरीका सब कुछ बताऊँगी और चलिए मैं स्टार्टिंग करती हूँ। देखिए, सबसे पहले तो मैं जो स्ट्रॉबेरी के लिए होती है मिट्टी सॉफ्ट, मिट्टी जब सॉफ्ट होगी तो वो बहुत अच्छे से सर्वाइव करेगी। स्ट्रॉबेरी के मैं कई प्लांट लेके आई हूँ और मुझे बहुत पसंद है। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं कोकोपीट लेके आई हूँ। कोकोपीट हम अपने गमलों में ऐड करेंगे मिट्टी के साथ, जो बहुत ही अच्छी मिट्टी बना देती है। तो चाहे आपके पास कोई भी बड़ा बाल्टी हो उसमें ये डाल दीजिए, या आपके पास ज़मीन में डालते रहिए पानी के साथ और वो अपने आप ऑब्जॉर्व करता रहेगा और एकदम अलग हो जाएगी, जो धीरे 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 सॉफ्ट होती चली जाएगी। देखिए, इस तरह से बिल्कुल सॉफ्ट, बिल्कुल मुलायम हो जाती है, पानी डालते रहिए। तो जो जो मैं इसमें यूज करूँगी, चीज़ें यूज करूँगी और कोकोपीट को तैयार कर रही हूँ, जो आपको नज़दीकी आपके बीज भंडार या मैं इसमें लिंक दे दूँगी, वहाँ से आप मंगा लेंगे। जो ये नारियल की छाल होती है उसे मशीन के द्वारा बनाया जाता है, जो बहुत ही गुणकारी होती है और हल्की की होती है, जिससे हमारे टेरेस पे लोड नहीं ज़्यादा रहता। देखिए, मैंने ये सब तैयार कर लिया है। तो मैं इसमें क्या रेशो बनाऊंगी जो स्ट्रॉबेरी का प्लांट लगाने के लिए, तो सबसे पहले आपको मैं बता देती हूँ, अगर आपके पास लीव्स की पत्तियाँ हों, लीव्स सूखी हुई लीव्स हों, तो ट्वेंटी परसेंट आप लीव्स की पत्तियाँ ले लीजिए और ट्वेंटी परसेंट कोकोपीट ले लीजिए। अगर नहीं आपके पास है तो कोई बात नहीं, तो उसमें आप फोर्टी परसेंट आप कोकोपीट ले लीजिए और थर्टी परसेंट उसमें मिट्टी मिला लीजिएगा, जो आपकी गार्डन की होती है। और उसके साथ क्या-क्या करना है वो मैं आपको बताऊंगी। और ये चीज़ जो फंगिसाइड के लिए मैं यूज़ करूँगी, इसलिए कि देखिए मिट्टी नमी ज़्यादातर रहती है इस टाइम और फंग स्ट्रॉबेरी में नमी ना लगे। आपके पास ये हो तो ये फंगिसाइड मिला लीजिए, या आपके पास नीम खली हो पाउडर फॉर्म में भी या आपको सॉलिड फॉर्म में भी मिले तो आप कोई भी ले लीजिए। दो कटोरी आप डाल लीजिए, या समझ लीजिए दो मिट्टी, दो मुट्ठी डाल लीजिए, और वो ज़्यादा भी हो जाएगी तो कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ही अच्छी होती है हमारे प्लांट के लिए। तो आपको मैंने बता दिया फोर्टी परसेंट मैंने आपको बता दिया कोकोपीट, थर्टी परसेंट बता दी है मिट्टी, जो आपकी गार्डन की सॉफ्ट मिट्टी होनी चाहिए। और मैंने इसमें थर्टी परसेंट मैंने इसमें मिला दिया है खाद, गोबर की खाद हो या आपके पास किचन वेस्ट खाद हो, वो ले लीजिए थर्टी परसेंट, जिससे मिक्सचर मैं तैयार कर लूँगी बहुत। अगर हाँ आपके पास अगर वो मिल जाए, जैसे कि धान की भूसी मिल जाए, चावल की भूसी मिल जाए तो वो ऐड कर सकते हैं आप टेन परसेंट, जिससे मिट्टी हमारी सॉफ्ट हो। मैं आज घर के जो पड़े हुए बेकार चीज़ें हैं उनमें लगाऊंगी। और भी मैंने आपको बताया है ज़्यादा बड़े पॉट की ज़रूरत नहीं होती है, इतनी लंबी इनकी रूट्स नहीं होती हैं, तो आपको ज़्यादा भारी भरकम गमलों की ज़रूरत नहीं है। तो जो मैं घर के सामान कबाड़ वबाड़ पड़ा हो उनमें भी लगा लेती हूँ। जो मैंने देखिए दो चीज़ें तैयार की हैं, मैंने और भी गमलों में लगाए हैं। ये मैं छः प्लांट लेके आई हूँ जो मुझे thirty five thirty five rupees की मिले हैं। और भी जाऊँगी तो लेके आऊँगी कि लास्ट पीस इतनी ही बचे तो उनके पास। मुझे स्ट्रॉबेरी बहुत अच्छी लगती है और लगाने का सही टाइम तो मैं स्ट्रॉबेरी का बता देती हूँ, अक्टूबर नवंबर, ये बहुत अच्छा सीज़न है। दिसंबर में भी आप लगा सकते हैं कि अप्रैल तक ये स्ट्रॉबेरी फ्रूट देती है और एक डेढ़ महीने में ही तैयार हो जाता है प्लांट फ्रूट देने के लिए। तो मैंने होल की जगह मिट्टी रख दी और देखिए मैंने इस तरह से बना के आपको दिखा रही हूँ। मैं कुछ पाइप में लगाऊंगी और कुछ मैं नीचे लगाऊंगी, तो जिससे इसका लुक बहुत अच्छा आएगा। और स्ट्रॉबेरी मेरे ग्राउंड पे कब नहीं नीचे लटकेगी तो बहुत अच्छी लगेंगी देखने में। तो मैं ये प्लांट में देखिए आपको दिख रहा है, इस तरह आप बना सकते हैं, सिंपल भी आप लगा सकते हैं। तो मैं हर प्लांट को लगाऊंगी। और क्या जो इम्पोर्टेंट चीज़ है जिससे स्ट्रॉबेरी बहुत से लोगों के ख़राब होती, कंडीशन तो ज़्यादा अच्छी नहीं है अभी मेरे प्लांटों की कि मैं नर्सरी से लेके आई हूँ, आप कंडीशन में इनका इसको कुछ प्रैक्टिकल करके इनकी कंडीशन कोशिश करूँगी अच्छी बनाने की। और जब भी प्लांट लगाएं, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, जब भी ये प्लांट लगाएं जो ऊपर की टिप ज़रूर दिखनी चाहिए, उसको दबाइएगा नहीं। मैं आपको हमेशा बताती हूँ, देखिए ऊपर की टिप ये होता है कि ऊपर की टिप से कि वो दब जाएगा तो फिर पत्ती अच्छी नहीं आएगी, फंगस लग के वहीं से वो प्लांट हमारा ख़राब हो जाएगा। और जितनी पुरानी पत्तियां हैं जो फंग, फंगस लगी हुई हैं या ख़राब पत्तियां, मैं सबको हटा के, और ज़्यादा हमें गहरे में नहीं दबाना है इसको, उसका ऊपर की जो लेयर है वहाँ तक इसको हमें कवर करना है और ज़्यादा इसको पुश नहीं करिएगा कि बहुत सॉफ्ट मिट्टी है। आप भी जब भी देखिए इनकी जो इसमें लगी हुई हैं तो बहुत सॉफ्ट जगह लगी हुई हैं। हाँ, एक बात को और मैं जब ये जैसी हम जब भी इसको लगाएं, अगर फंगस को बताना है तो आपको क्या करना है मैं आपको बता देती हूँ। पहली बार तो जो हम फंगी साइड यूज़ करते हैं, अगर फंगी साइड आपके पास है तो इसको यूज़ कीजिए, अगर नहीं है आपके पास तो नीम खली का पानी आप उसको कर लीजिए, पानी में भिगो लीजिए और जब इसका जो लिक्विड तैयार हो जाएगा उसमें इसकी जो रूट्स है वो डिप कर लीजिए। तो सबसे पहले तो मैं इसकी ऊपर की जो पन्नियाँ हैं लेयर हटा देती हूँ अच्छे से, और जो मैं आपको वो बता रही हूँ, चलिए मैं लेयर अच्छे से हटा दूँ पहले, बढ़िया से लेयर हट जाएगी तो उसको जो रूट्स को कवर करने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, आराम से फैलेगी। और ये देखिए इसमें ही वो लोग लगाते हैं जिससे ये देखिए इस तरह से तैयार हो गई है। अब हम क्या करेंगे, इसको हम पानी में या फंगी साइड में डिप कर लेंगे इसकी रूट्स। तो ये मैंने देखिए अब मैंने लिक्विड तैयार कर लिया है, उसको लिक्विड में इसमें डिप करके तब लगाऊंगी, जिससे हमारे प्लांट को फंगस नहीं लगेगी। फंगस नहीं लगती तो प्लांट बहुत अच्छे से सर्वाइव करता है। तो इस बात का ज़रूर ख्याल रखिएगा, इस तरह से लगाइए। हमेशा याद रखिएगा जो छोटी सी जो इसका लीव्स जहाँ से निकलती हैं, वो एरिया बिल्कुल आप मत दबाइए मिट्टी से। अगर वो दबा देंगे तो प्लांट आपका फिर अच्छे से सर्वाइव नहीं करेगा। तो हम थोड़ा थोड़ा लेयर ऊपर का लगा देंगे और जब भी इसमें पानी देंगे तो हम उसको शावर की बोतल से दे देंगे या नॉर्मल हम पानी देंगे, मगर ज़्यादा नहीं देंगे। ये देख रहे हैं ना, ये टिप नहीं दबनी चाहिए, ये टिप अक्सर गलतियाँ हो जाती हैं। और इसको देखिए मैं सबको लगा दिया है मैंने, और भी मैं प्लांट लाऊंगी जो मेरे पास और भी प्लांट हैं और जो भी सर्वाइव कर रहे हैं। और कुछ मैं प्लांट अगस्त में मुझे मिल गए थे, लास्ट अगस्त में, तो मैंने उनको लगाया, उनमें स्ट्रॉबेरी आ गई हैं और भी अच्छे से ग्रोथ करेंगी। अभी सीज़न बहुत अच्छा आया है उनके लिए, ठंडा मौसम मैंने चारों तरफ कवर करने के लिए दूर दूर लगाए कि वो फैलती हुई है। और प्लांट लाऊंगी जो मेरे चारों गमलों में अच्छे से फैलेंगे, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा जब हम इसको आपको नेक्स्ट वीडियो ज़रूर आपको दिखाऊँगी। तो शावर बोतल से मैं स्प्रे करने की कोशिश करी, मुझे लग रहा है मेरी शावर बोतल ख़राब हो गई, मुझे दूसरी लानी पड़ेगी। तो शावर बोतल से हल्का हल्का स्प्रे कर दीजिए, उसे ज़्यादा पानी मत भरिएगा, जैसे पाइप लगा देते हैं ऐसा कुछ मत करिए, ज़्यादा पानी से वो रूट्स इसके ख़राब हो जाएंगे। कि नमी हमेशा कोकोपीट में बनी रहती है, तो कोशिश कीजिए हफ्ता में भर में एक बार पानी दीजिए, जब बहुत आप समझें कि हाँ इसमें बिल्कुल ड्राई हो गई हल्की सी, तो तब पानी दीजिएगा। और हफ्ता में एक बार इसमें नीम खल नीम ऑयल आता है, उसका स्प्रे कर दीजिए, वो जिससे ही हमारी ये फंगिसाइड यूज, ये चाहे फंगिसाइड यूज़ करते हैं तो वो यूज़ कर लीजिए। केमिकल ज़्यादा बस यूज मत कीजिएगा, इसलिए कि हमारी ये खाने वाली चीज़ें हम हम और हमारे बच्चे खाते हैं, तो नीम ऑयल का स्प्रे कीजिए, बहुत अच्छा होता है, जो हमारे लिए सेहत के लिए भी कोई हानिकारक नहीं है। तो ये बात हो गई। हम सनलाइट की बात कर लेते हैं। सनलाइट अभी हम इसको ओपन सनलाइट में रखेंगे, जो बहुत तेज़ गर्मी जैसे जैसे तो कहीं कहीं ये पूरी साल चलता है, बहुत अच्छे से सर्वाइव करता रहता है। थोड़ा शेड का ख्याल रखना पड़ता है, इसको ज़्यादातर गर्मी पसंद नहीं है, नॉर्मल गर्मी पसंद है। सर्दी बहुत अच्छी लगती है, सर्दी में बहुत अच्छे सर्वाइव कर जाते हैं, ठंडा मौसम होता है। और स्ट्रॉबेरी देने का टाइमिंग इसका दिसंबर का महीना है, और दिसंबर से भी अक्टूबर से स्टार्टिंग हो जाती है, नवंबर से फ्रूटिंग हो जाती है स्टार्ट, और दिसंबर जनवरी फरवरी तक बहुत अच्छे सर्वाइव करती है। देखिए स्ट्रॉबेरी ये मेरे पुराने प्लांट हैं जो मैंने अगस्त के महीने में लगाए हुए थे, और उनमें भी स्ट्रॉबेरी आ रही है, फ्रूट्स भी आ रहे हैं, बहुत से फ्लावर भी आ रहे हैं। एक बात का ज़रूर ख्याल लगी, बहुत से लोगों का कहना था कि मेरे यहाँ गिलहरी हमको बहुत परेशान करती हैं, तो गिलहरी के लिए मैंने इस पर वो बोन मील डाल रखी है, अगर आप यूज़ करते हैं तो बोन मील थोड़ा सा फैला दीजिए तो गिलहरियाँ नहीं आएंगी। और इस बात का ज़रूर ख्याल रखिए कि गिलहरी मेरी भी कई स्ट्रॉबेरी ख़त्म ख़राब कर गई हैं, तो मैंने सब पे बोन मील यूज़ किया है। फ्रूटिंग होने लगे तो बोन मील यूज़ कीजिएगा, जो बहुत अच्छा होता है हमारे प्लांट के लिए। और जान चाहते हैं तो प्लांट में भी डाल सकते हैं, अगर नहीं यूज़ करते तो आप नीम ऑयल का स्प्रे कीजिए जी, जिससे हमारी गिलहरियाँ नहीं आएंगी, जिससे हमारा फ्रूट वो हार्वेस्ट हम कर सकते हैं, अपने बच्चों को भी खिला सकते हैं। कुछ गिलहरियों को भी छोड़ दीजिएगा, उनको भी हक होता है हमारे प्लांटों पर। तो जो मैंने थोड़ी सी जानकारी आपको दी है, इसके अकॉर्डिंग आप अपनी स्ट्रॉबेरी लगाइए, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलने वाला। और भी कोई जानकारी हमसे चाहते तो हमारी वीडियो पे कमेंट्स कीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन दबाना जरूर याद रखिएगा, जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank for watching my video, बहुत बहुत धन्यवाद।